दिवाली पर इस बार लक्ष्मी पूजा के लिए शुभ मुहूर्त कौन सा है?
आ, बहुत अच्छी बात आपने कही कि क्योंकि अगर हम शुभ मुहूर्त पे जाते तो और समय हम देखते थे कि आ, आ, शाम के टाइम पे चार बजे से छः बजे से पाँच बजे से ऐसे मुहूर्त ढूंढते थे। अब यहाँ हम अगर एक तारीख की बात करें तो लगभग अमावस्या हमारी सात बजे तक समाप्त हो जाएगी। तो हमें लगभग सिद्ध अपने लग्नानुसार, अपने मुहूर्तानुसार ये देखना है कि पाँच बजे से साढ़े चार, पाँच बजे से महालक्ष्मी का पूजन प्रारंभ कर देना है। उसी काल में हमें चित्रगुप्त की पूजा करनी है, उसी काल में हमें कुबेर जी की पूजा करनी है, उसी काल में हमें जितना भी पूजन का कार्य है हमें चार साढ़े चार बजे से प्रारंभ कर ही लेना चाहिए, तब आपके घर में लक्ष्मी जी की कृपा होने वाली है। अगर आप लेट हो गए सात बजे तो समझ लीजिए कि अमावस्या तिथि आपकी चले जाएगी, उसके बाद आपके हाथ का समय निकल जाएगा।
बिल्कुल। अच्छा, दिवाली पर लक्ष्मी माँ की जब पूजा करते हैं तो कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए ताकि लक्ष्मी माँ प्रसन्न हो सके?
हाँ, ये एक बहुत बड़ा यक्ष प्रश्न है। कौन सा मंत्र आपको माता लक्ष्मी के दर्शन कराता है? किस मंत्र से और किस मंत्र में वो मैग्नेटिक आकर्षण है, वो चुंबकीय आकर्षण है जिससे लक्ष्मी जी प्रसन्न हो और लक्ष्मी जी आपके जीवन में आ ही जाए, ये गारंटी हो। तो इसके लिए है ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमो नमः। एक ये मंत्र है। यदि ये मंत्र अगर आपको आ जाए, गूगल में आप सर्च कर लीजिए, ये लक्ष्मी जी का बीजाक्षर मंत्र है। दूसरा मां लक्ष्मी जी का श्री सूक्त। मां लक्ष्मी जी का श्री सूक्त में एक पंक्ति आपको बता रहा हूं। ओम हिरण्यवर्णाम हरिणीम सुवर्ण रजतस्रजाम चंद्राम हिरणमयीम लक्ष्मीम जात वेदो महावह। ये महालक्ष्मी जी का श्री सूक्त का मंत्र है। इस मंत्र को आप YouTube के द्वारा चलाएं, आप कैसे भी इसको चलाएं, लेकिन लक्ष्मी पूजन के समय इस मंत्र को चलाते हुए मां लक्ष्मी का पूजन अवश्य करें।
अच्छा, बहुत से लोग हैं जो इंतजार करते हैं दिवाली का ताकि पूजा करें, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करें। दिवाली पर किस तरह से पूजा करनी चाहिए ताकि धन वर्षा हो सके?
हाँ, दिवाली देखिए, जो श्रृंगार की हम बात करते हैं, लक्ष्मी और नारायण को श्रृंगार प्रिय हैं, यानी भगवान विष्णु की अगर पूजा करनी है तो खूब सारे श्रृंगार करें, लक्ष्मी जी का पूजन कर रहे हैं तो भी खूब सारे श्रृंगार, नए नए वस्त्रों को धारण करें, लाल रंग के वस्त्र धारण करें, ऐसा जो आपके अंदर की ऊर्जा को बढ़ाए, आपको उस समय नीले पीले नहीं पहनने हैं, सफेद नहीं पहनने, आपको लाल रंग का पहनना है। आपके अंदर की ऊर्जा को बढ़ाए, जो आपके अंदर एक जागृति पैदा कर दे, एक एक सोच पैदा कर दे, एक उत्तेजना पैदा कर दे कि माँ एक एक ऊर्जा बनी रहे आपके अंदर। तो लाल रंग के वस्त्र आपके पास होने चाहिए, श्रृंगार बहुत सुंदर सा होना चाहिए। और ऐसा श्रृंगार करने के बाद आप लक्ष्मी जी का पूजन करेंगे तो निश्चित माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न हो जाएंगे।